हेलो दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने चनल वीर साइंस प्रोजेक्ट में तो अभी आपको मैं एक इंडिकेटर सर्कीट दिखा रहा हूँ जो 24 वोल्ट 36 वोल्ट और आपकी 3 वोल्ट की वैटरी का इंडिकेशन्स लेवल की वैटरी कितनी चार्ज है और कितनी देख सकते हैं 100 परसेंट वर्किंग है सो इस प्रोजेक्ट को मैं आटो को टॉफ में यूज़ करने वाला हूँ सो इसके एकॉर्डिंग मना रहा हूँ यहां पर इसके पहले दिखिए 19 वोल्ट की आपको बैटरी टेस्टिंग दिखा रहे हैं मतलब 24 के बाद आपकी 18 वोल और हाइपर लेवल तक चलती है हाइपर लेल है 35 वोल्ट की उपर यह जा सकती है राम से और इसमें जो एडिशनल बैटरी मैंने लगाई हुई है यह इसलिए लगाई है ताक कि लो बोल्टेज भी आप शेक करो तो आपकी LED का ग्लो जो है बिल्कुल नॉर्मल रहे अभी आ मैनुल जो प्रीशेट है आप उसको एड्चेस करके अपनी मंचाही रेंच का इंडिकेशन से ले सकते हो और एकुरेसी इसकी बहुत अच्छी है रिजन है इसके सारे सेक्शन बिल्कुल इंडिपेंड काम करते है तो उसी के एकॉर्डिंग ही चेंज अप करता है और जिस सप्लाइ मशीन से मैं इसको यूज कर रहा हूं मतलब का वोल्टिज वर्येशन दिखा रहा हूं उपर नीचे करके इसको आप भी अपने घर पर बनाव सकते हो बिल्कुल लोग बजट पर और मतलब पिना किसी प्रॉब्लम के और जो थोड़ा बद फ्लेक्शेशन आपको दिख रहा है लास्ट वाला यह रीजन है वह जो हमारा पॉर्ट है वैरियबल का वह एक दो वोल्ट के नीचे सपोर्ट नहीं करता है साइसे इसलिए प्रॉब्लम करता है बाकि सारे तीन चार वोल्ट की है अप कैपसिटी का कोई भी आइटेम लगा तो बिल्कुल बिंदा इसके बाद नेक्स्ट गैजट जल्दी ही आएगा आपका नेक्स्ट गैजट तो वीडियो यहां तक अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और छोड़ा है अपना इंट्रो भाई फिर सुरू करते इसको बनाना यह है हमारी 4915 IC LM ठी सब्सक्राइब कर सकते हैं तो यह प्रोजेक्ट मैंने किसी और परपस से बनाया है बट यहां एक नॉर्मल वेज में जो इसको यूज किया जा सकते हैं वो आपको दिखाने के कोशिश कर रहा है मतलब अपनी मंचाही रेंज की बैटरी का जो इंडिकेशन से कितनी बैटरी के बची है या कहां पे है ड्रेनेज है वो सारी चीज़े आप चेक कर सकते हो तो यह लीडिक लिए हमने सोकेट तो निकाल दिया यह 2.7 के का हमारा रेजिस्टेंस है 2.7 के नहीं मिलता है तो आप 2 के भी लगा सकते हो यह फिलाल हमने जहां पे लगाया हुआ है यह हमारा हा आप तरीके से करा रहा है बाखी अप्रिसेट लगा आपके भी इस्तिमाल कर सकते हो और यह नहीं अभी 6 और 7 नंबर शॉर्ट कर दी है और 9 नंबर हमारे ओपन है 9 नंबर हमारे डॉट वाला सिस्टम 10 क का पॉर्ट लगाएंगे 10 का पॉर्ट अमेरा परफेक्ट काम करेग यह मतलब 10 गेगा पॉट आपका एक वोल्ट से लेके 40 वोल्ट तक उपरेटिंग करेगा बिंदास और 10 गेगा रेजिस्टेंस अब यूज कर रहे है जो चार नमबर पे लगाना है हमारा इसका सरकीट डाइग्राम आपको आगे मिल जाएगा और किसी तरीके के प्रोबलम होत सो इसी से रेलेटेड है और बहुत बेटर प्रोजेक्ट है अब देखेंगे तो आपको मजाएगी 100 परसेंट सो इसके एकोर्डिंग यह हमने जो और पूट के लिए कनेक्शन निकालने यह हमारा 10 गेग रेजिस्टेंस है यह आउपूट हमारा वही होगा मतलब इस पर तो इसको डॉट मोट और क्या कहते है बार मोट दोनों भी यूज कर सकते डॉट मुट का मतलब एक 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 लिडी उपर नीचे चलती जाएगी मतलब गैपिंग करती रहेगी मतलब स्लाइड होगी और अगर स्लाइड नहीं करना तो इसको कनेट कर दिए तो बार्स के डोप हमारी धमा धम चल जा कोई दिक्कत नहों तो कनेक्शन देख रहा है तो यह एलेडी के इंडिरेक्ली पॉस्टिव पर हमने दे दिया और यह निगेटिव उठा लिए यह हमारा बैटरी पर जाएगा मतलब एक नॉर्मल सी बैटरी में 3.7 वोल्ट की लगानी है या 3 इंडिशन होगी कि आपकी जब 2-3 वोल्ट की या बैटरी चेक करोगे तो यह इंडिकेशन दिखाया गानी सो उसी का ऑप्शनल मैंने यह उप्शन किया हुआ कि इसको पहले से ही मैंने एक एंप्लिफिकेशन के लिए बैटरी दीवी ताकि आपके एलेडी ड्राइब होना नहीं क्यों कोई बूस्ट तो कोई है नहीं तो इसपेशली एलेडी को ड्राइब करने के लिए एक अलक्षेक्शन दे दिया है और यह इन्पुट सोर्स दे रहे हैं इन्पुट मतलब यहां पर 3 वोल्ट से लेके 35 वोल्ट मैंने जो मार्किंग की हुई है फिलाल इसस स्टाट कर दिया अभी 4 वोल्ट पर सेट के तो इसलिए इंडिकेशन दिखें पूरे हैं इसको डाउन करके आपको दिखाता हूं देखें जैसे से वोल्ट की डाउन होगा अब डाउन करेगा यह फ्लेक्शेशन और बाकी एक वोल्ट की नीचे चला गया हमारा सिस्टम कर जा रहा है उसका रेजन एक वोल्ट की नीचे चलाना नहीं है बाकी 6 वोल्ट 12 वोल्ट मतलब 5 वोल्ट के उपर जिस पर भी आप ऑपरेट करोगे और 40 वोल्ट तक की बैटरी को चेक कर सकते क्योंकि इसका सर्कीट ही बिल्कुल पलट दिया गया है सारा डेमो आपके सामने बठ हमारा जो रेलेशन सिस्टम है मतलब जो हमारा बेंच पावर से अफलाई है वो ज्यादा से ज्यादा 30 वोल्ट तक जा सकते तो इसके उपर के डेमो आपको दिखा नहीं पा रहा है बट आप इतना समझ लो कि इसकी पूरी मशीनरी 3 वोल्ट से काम कर रही 3.7 वोल्ट से तो इसका मतलब है कि इस पर अपना मंचाहट DC वोल्टेज देखे है पर आम से चिक कर सकते हो बिना किसी टेंशन के स्टार्टिंग में सारा डेमोस्टेशन आपको दिखाई दिया है यहाँ पे सो थोड़ा सा और दिखा रहे है और इसी प्रोजेक हुआ है उससे आपको एड्जेस करना है कि इसका फाइनल वोल्टेज कहां पर जाएगा देन उसी के अकॉर्डिक और अगर कोई प्रोब्लम आती है तो अब इससे जोड़ी भी प्रोब्लम कोई भी आती है तो आप उसको कंसर्ट कर सकते हो नीचे वाट्सप ग्रूप के थ अप्लाई है मतलब कम बजट में आपकी एक नंबर का गाम करेगी बागी बैटरी के टेस्टिंग्स आपको दिखा रहा हूं मैंने थोड़े थोड़े पार्ट से इसमें कट कर दिए कट करने का मतलब जो वोल्टेज करने का आप इसके टैन के के पॉर्ट से अपनी मन चाही बैटरी का जो वोल्टेश चाहिए उसको एक बार एजस्ट करके छोड़ सकते हैं और जिस भी बैटरी का आपको इंडिकेशन चाहिए बस उस पर एकुरेसी में आपको एक बार सिर्ट करके लगाना देन यह हमेशा ऐसी ही का ऐसा चलता रहेगा और 10 लेवल का एकुरेसी है तो इससे अदा आपको क्या ही बताया जाए कि इसमें क्या बेटर हो सकता और क्या करा आप तो बस यही था और दो दिन वेट कीजिए आपके लिए यूनिक प्रजेक्ट लेकर आना है चार्जिंग सर्कीट है आपकी बैटरी जैसे ही चार्जिंग होगी कट आफ कर देगा जैसे बैटरी एक लिम्टेशन बोल्टेस तक पहुंचेगी जहां पर आपका टॉफ शाय थे तैन उसी जगह पर ओवर डिश्चार्ज होने से बैटरी को प्रजेट कर लेगा तो सारा प्रजेक्ट हमारा यही तक था तो ऐसे ही अपने भाई का सयोग करिए और सपोर्ट कर करते रही है बागी थोड़ा साम खेल लेते हमेशा की तरह पस इतने ही था तो बस वीडियो यही तक था वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और सपोर्ट करिए अपने भाई को फिर मिलते किसी नए वीडियो में नए प्रजेट के साथ तब तक टेक केर बाई बाई अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए टेक केर